इवनिंग, आप सभी का स्वागत है हमारे नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, अभी आपके सामने स्क्रीन पर एक आपको इग्नू की मार्कशीट दिख रही होगी। एक मैंने पहले वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था आप इग्नू की डिग्री कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो बहुत सारे लोगों ने मेरे इस पर पूछा था कि हम मार्कशीट कैसे डाउनलोड करें। तो आज मैं इस वीडियो में जो भी स्टूडेंट है, आप सभी लोग आप अपनी मार्कशीट को कैसे डाउनलोड करेंगे और ये पूरा लीगल रहेगा, आप मार्कशीट को डाउनलोड करके आप इसको कहीं पर भी यूज कर सकते हैं। तो मार्कशीट डाउनलोड कैसे होगी, जिस इस प्रकार से आप देख सकते हैं, एक स्टूडेंट का ये पूरा मार्कशीट आप देख सकते हैं, ये बीएजी के स्टूडेंट है। बाकी और भी अगर आपका कोई कोर्स है तो आप सभी लोग अपनी मार्कशीट को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो आज ही मैं डाउनलोड करना बताऊंगा। तो मार्कशीट डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप सभी को डीजी लॉकर नाम की एक एप्लीकेशन है, आपको सभी पर जाना पड़ेगा। आप प्ले स्टोर में जाइए और वहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, डीजी लॉकर को डाउनलोड कर लीजिए। आपको कैसे डाउनलोड होगा तो बताता हूं। मोबाइल में जो प्ले स्टोर है आप वहां पर जाइए, प्ले स्टोर को क्लिक कीजिए और प्ले स्टोर में जा करके आपको क्या यहाँ पर लिखना है, डीजी लॉकर। जैसे मैंने यहाँ पर सर्च कर रखा, आप देख सकते हैं डीजी लॉकर। तो डीजी लॉकर ऐसे सर्च कीजिए और यहाँ पर ऐसे आ जाएगा। यहाँ पर आपको डाउनलोड करने का होगा, डाउन ये क्योंकि मेरे मोबाइल में डाउनलोड है तो आप इसको डाउनलोड करिए। एक गवर्नमेंट की यानी भारत सरकार की ऑथेंटिक वेबसाइट है, आप डीजी लॉकर को डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। और डीजी लॉकर को डाउनलोड करके आप सभी को क्या करना है, इसको ओपन करना, ये उसको ओपन कर लीजिएगा, ठीक है। डीजी लॉकर को डाउनलोड कर लीजिए। सबसे पहले डीजी लॉकर जो आपका डाउनलोड हो जाएगा, इसको आपको क्या करना है, आपको इसको लॉगिन करना है या इसको आपको इसको आ, कर लेना है सारी चीज़ें। इसमें आधार कार्ड से आप इसको लॉगिन करके आराम से रख लीजिए, ठीक है। और जब हो जाएगा तो आपको यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन पर आना है, जो नीचे सर्च लिखा है, सर्च बॉक्स पर क्लिक करना है। जैसे आप सर्च में आएंगे तो यहाँ पर देखो लिख रहा है search a document. Search a document में आपको पता क्या टाइप करना है, सर्च ए डॉक्यूमेंट में जाने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है Indira Gandhi national open university. इस प्रकार से आपको क्या लिखना है, इग्नू लिखना है, ठीक है। इस प्रकार से आप इग्नू लिख लेना और इग्नू लिखने के बाद क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है। देखो यहाँ पर लिखा है Indira Gandhi national open university, ठीक है। उसके बाद आपको पता क्या करना है, यहाँ पर जो लिखा व्यू आल, व्यू आल पे क्लिक करना है। जैसे मैंने क्लिक किया तो व्यू आल पे क्लिक करने के बाद इस प्रकार से खुल जाएगा। देखो यहाँ पर लिखा है Indira Gandhi national open university. तो देखो यहाँ पर सबसे पहले क्या लिखा है, डिग्री डिप्लोमा सर्टिफिकेट। इसको आपको कुछ नहीं करना है, इस पर आपको कुछ नहीं करना है, इसको गलत, इस पर कुछ नहीं करना। आपको मार्कशीट डाउनलोड करनी। मार्कशीट के लिए आपको ना डिग्री डिप्लोमा जो लिख रखा है मार्कशीट, इस पर क्लिक करो, ठीक है। जहां पर लिखा है डिग्री डिप्लोमा मार्कशीट, इसको क्लिक कीजिएगा।
मार्कशीट पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। देखो ऊपर लिखा है डिग्री डिप्लोमा मार्कशीट लिखा है। यहाँ पर आपको जो आपका नाम लिखा होगा और सेम जैसे इग्नू की मार्क्स, इग्नू में आपने नाम लिख रखा है और ये आपका आधार कार्ड से आ जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर आपको अपना इनरोलमेंट नंबर डालना है, ठीक है। आपका जो इनरोलमेंट नंबर है उसको फिलअप करना है, उसको लिख देना है, तो ये सारी चीज़ रहेगी। यहाँ पर गेट डॉक्यूमेंट, गेट डॉक्यूमेंट पर करना है और उसके बाद आपका क्या होगा, जो आपकी मार्कशीट होगी वो डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है। आप सभी की मार्कशीट आराम से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और जो आपकी मार्कशीट होगी ना, यहाँ पर डाउनलोड होगी आकर के, यहाँ पर जो एक ऑप्शन लिखा ना ईसूड, ईसूड वाले ऑप्शन पर होगी, ठीक है। जैसे आप ईसूड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ, तो यहाँ पर जैसे आपका आधार कार्ड होगा, पैन कार्ड होगा, स्किल सर्टिफिकेट होगा, ये वैक्सीनेशन का है, और यहीं पर आपकी मार्कशीट डाउनलोड हो जाएगी। आप देख सकते हैं ये आपकी मार्कशीट डाउनलोड, देखो यहाँ पर लिखा ना degree diploma marksheet Indira Gandhi national, यहीं पर आपकी मार्कशीट डाउनलोड हो जाएगी और इसको आप क्लिक करके आप इसको ओपन कर सकते हैं, आप मार्कशीट को अपना देख सकते हैं और आपका मार्कशीट यहीं पर आपका डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आपका ना यहाँ पर डाउनलोड है। देखो इनका डाउनलोड का बैचलर ऑफ आर्ट इनका मीडियम रहेगा, आपका नाम क्या, इनरोलमेंट नंबर क्या, आपका सारा जो होगा यहाँ पर आपका सारा जो मार्कशीट होगी ये डाउनलोड हो जाएगी। तो इस प्रकार से जो भी स्टूडेंट है इग्नू में, आप सभी लोग जा करके आप अपनी मार्कशीट को डाउनलोड कर सकते हैं। डीजी लॉकर को पहले आप जा करके फ्रेश, आप डीजी लॉकर आपके मोबाइल में अगर है तो उसको अनइंस्टॉल कर दीजिए और नया डीजी लॉकर को डाउनलोड करिए और उसको आधार कार्ड से आप उसको लॉगिन कीजिए और आधार कार्ड से लॉगिन करने के बाद सर्च ऑप्शन पर जाकर के सर्च ऑप्शन पर वहाँ पर इग्नू लिखिए। इग्नू लिखने के बाद व्यू ऑल पे जाना है और व्यू ऑल पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, डिग्री डिप्लोमा मार्कशीट पर क्लिक करना है। वहाँ पर आपका नाम रहेगा और फिर इनरोलमेंट नंबर डाल करके आप अपनी मार्कशीट को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप अभी भी ये मार्कशीट को देखो, मैंने यहाँ पर डाउनलोड कर लिया है कि स्टूडेंट का, आप भी जा करके इस प्रकार से आप अपनी मार्कशीट को डाउनलोड कर सकते हैं। और मार्कशीट डाउनलोड करने में अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो मुझे ज़रूर बताइएगा। और आप सभी को अपनी डिग्री कैसे डाउनलोड करनी वो भी मैंने बता रखा है। मार्कशीट आप सभी लोग अपनी जा करके डाउनलोड कर सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसे लगा मुझे जरूर बताइएगा। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।